नमस्कार बच्चों, आज सुनते हैं कहानी chief ki Dawat, जिसे लिखा है Bhishma Sahani जी ने। तो लीजिए, प्रस्तुत है कहानी chief ki Dawat. प्रस्तुत कहानी में समाज की दिखावापन तथा वृद्धों की समस्या को बखूबी दर्शाया गया है। जुम्मा अपने खूनों से अपने बच्चों को सींचती है, उनकी देखभाल करती है, उनकी हर ज़रूरत का ध्यान रखती है। वही बच्चे जब बड़े हो जाते हैं तो जन्म देने वाली माँ को ही अपना बोझ समझने लगते हैं। प्रस्तुत कहानी को Bhishma Sahani जी ने लिखा है। बुजुर्गों के प्रति, वृद्धों के प्रति आदर की भावना में रखना तथा माँ की ममता का परिचय देने के लिए इस पाठ का चयन किया गया है। कहानी के मुख्य पात्र हैं श्यामनाथ की माँ, श्यामनाथ की पत्नी और श्यामनाथ का बॉस और श्यामनाथ। माता पिता पुत्र के लिए ईश्वर से भी बड़े बताए गए हैं। पुत्र चाहे जितनी ऊंचे पद पर पहुंच जाए, उसे अपने माता पिता को नहीं भूलना चाहिए। कभी कभी झूठे दम में आकर बच्चे ऐसा कर बैठते हैं कि माता पिता की अवमानना हो जाती है। यह गलत है। माँ बाप से बड़ा हितैषी और कौन हो सकता है? कहानी की शुरुआत ऐसे होती है। आज मिस्टर श्यामनाथ के घर chief ki Dawat थी। श्यामनाथ और उनकी धर्मपत्नी को पसीना पोंछने की फुर्सत न थी। पत्नी ड्रेसिंग गाउन पहने, उलझे हुए बालों का जूड़ा बनाए, मुंह पर फैली हुई सुर्खी और पाउडर को भूली और मिस्टर श, मिस्टर श्यामनाथ सिगरेट पर सिगरेट फूंकते हुए चीज़ों का फेहरिस्त हाथ में थामे एक कमरे से दूसरे कमरे में आ जा रहे थे। आखिर पाँच बजते बजते तैयारी मुकम्मल होने लगी। कुर्सियाँ, मेज, तिपाइयाँ, नैपकिन, फूल सब बरामदे में पहुँच गए। ड्रिंक का इंतज़ाम बैठक में कर दिया गया। अब घर का फालतू सामान अलमारियों के पीछे और पलंगों के नीचे छिपाया जाने लगा। तभी श्यामनाथ के सामने सहसा एक अड़चन खड़ी हो गई। माँ का क्या होगा? इस बात की ओर ना उनका ना उनका और ना उनकी कुशल गृहिणी का ध्यान गया था। मिस्टर श्यामनाथ श्रीमती की ओर घूमकर अंग्रेजी से बोले, माँ का क्या होगा? श्रीमती काम करते करते ठहर गई और थोड़ी देर तक सोचने के बाद बोली, इन्हें पिछवाड़े वा पिछवाड़े इनकी सहेली के घर भेज दो, रात भर बेशक वहीं रहे, कल आ जाए। श्यामनाथ सिगरेट मुंह में रखे सिकुड़ी आंखों से श्रीमती के चेहरे की ओर देखते हुए पल भर सोचते रहे।
फिर सिर हिलाकर बोले, नहीं, मैं नहीं चाहता कि वो उस बुढ़िया का आना जाना यहाँ फिर से शुरू हो। पहले ही बड़ी मुश्किल से बंद किया था। माँ से कहे कि जल्दी ही खाना खा के शाम को ही अपने कोठरी में चली जाए। मेहमान कहीं आठ बजे आएँगे, इससे पहले ही अपने काम से निपट ले। सुझाव ठीक था, दोनों को पसंद आया, मगर फिर सहसा श्रीमती बोल उठी, जो वह सो गई और नींद में खराटे लेने लगी तो साथ ही तो बरामदा है जहाँ लोग खाना खाएँगे, तो इन्हें कह देंगे कि अंदर से दरवाज़ा बंद कर ले, मैं बाहर से ताला लगा दूंगा। या माँ को कह देता हूँ कि अंदर जाकर सोए नहीं, बैठी रहे, और क्या। और जो सो गई तो डिनर का क्या मालूम कब तक चले, ग्यारह ग्यारह बजे तक तो तुम ड्रिंक ही करते रहते हो। श्यामनाथ कुछ खींच उठे, हाथ झटकाते हुए बोले, अच्छी भली यह भाई के पास जा रही थी, तुमने यूं ही खुद अच्छा बनने के लिए बीच में टांग अड़ा दी। वाह, तुम माँ और बेटे की बातों में मैं क्यों बुरी बनूं? तुम जानो और वो जाने। मिस्टर श्यामनाथ चुप रहे। यह मौका बहस करना था, समस्या का हल ढूंढने का था। उन्होंने घूमकर माँ की कोठरी की ओर देखा। <clears throat> कोठरी का दरवाज़ा बरामदे से खुलता था। बरामदे की ओर देखते हुए एक झट से बोले, मैंने सोच लिया है। और उन्हीं कदमों से माँ की कोठरी के बाहर जा खड़े हुए। माँ दीवार के साथ एक चौकी पर बैठी दुपट्टे में मुंह सिर लपेटे माला जाप जप रही थी। सुबह से तैयारी होता दे होती देखते हुए माँ का भी दिल धड़क रहा था। बेटे के दफ्तर के बड़े साहब घर पर आ रहे हैं, सारा काम सुविधा से चल रहा चल जाए। माँ, आज तुम खाना जल्दी खा लेना, मेहमान लोग साढ़े सात बजे तक आएंगे। माँ ने धीरे से मुंह पर से दुपट्टा हटाया और बेटे को देखते हुए कहा, आज मुझे खाना नहीं खाना है बेटा, तुम तो जानते ही हो, मांस मछली बने तो मैं कुछ नहीं खाती। जैसे भी हो माँ, अपने काम से जल्दी निपट लेना। अच्छा बेटा। और माँ, हम लोग पहले बैठक में बैठेंगे, उतनी देर तुम यहाँ बरामदे में बैठना, फिर जब हम यहाँ आ जाएं तो तुम गुसल खाने के रास्ते बैठक में चली जाना।
माँ अवाक बेटे का चेहरा देखने लगी, फिर धीरे से बोली, अच्छा बेटा। और माँ, आज जल्दी सो सो नहीं जाना, तुम्हारे खर्राटों की आवाज़ दूर तक जाती थी, जाती है। माँ लज्जित से आवाज़, लज्जित सी आवाज़ में बोली, क्या करूँ बेटा, मेरे बस की बात तो नहीं है। जब से बीमार से उठी हूँ, नाक से सांस नहीं ले सकती। मिस्टर श्यामनाथ ने इंतज़ाम तो कर दिया, फिर भी उनकी उधेड़ बूंद ख़त्म नहीं हुई। जो चीफ अचानक उधर आ निकले तो आठ दस मेहमान होंगे, देसी अफसर और उनकी स्त्रियाँ होंगी। कोई भी गुसल खाने की तरफ जा सकता है। शोभा क्रोध में वो फिर झुंझला लगे। एक कुर्सी को उठाकर बरामदे की कोठरी के बाहर रख दी और कहने लगे, माँ, जब जब वो लोग आएंगे तो तुम वहाँ पर बैठ जाना। बाहर रखते हुए बोले, आओ माँ, इस पर जरा बैठो तो। माँ माला संभालती, पल्ला ठीक करती उठी और धीरे से कुर्सी पर आकर बैठ गई। यूं नहीं माँ, टांगे ऊपर चढ़ाकर नहीं बैठते, यह खाट नहीं है। माँ ने टांगे नीचे उतार ली और खुदा के वास्ते नंगे पांव नहीं घूमना, ना ही खड़ाऊ पहनकर सम, सामने आना। किसी दिन तुम्हारी ये खड़ाऊ उठाकर मैं बाहर फेंक दूंगा। माँ चुप रही। <clears throat> कपड़े कौन से पहनने पहनोगी माँ? जो है वही पहनूंगी बेटा, जो कहो पहन लो। मिस्टर श्यामनाथ सिगरेट मुंह में रखे, फिर अध खुली आंखों से माँ की ओर देखने लगे और माँ के कपड़ों की सोचने लग को सोचने लगे। श्यामनाथ हर बात का तरतीब चाहते थे। घर पर घर का सब संचालन उनके अपने हाथ में था। खूंटियाँ कमरे में कहाँ लगाई जाए, बिस्तर कहाँ पर बिछे, किस रंग के पर्दे लगाए जाए, श्रीमती कौन सी साड़ी पहने, मेज किस साइज की हो। श्यामनाथ को चिंता थी कि अगर चीफ को चीफ का साक्षात माँ से हो गया तो कहीं लज्जित न होना पड़े। माँ को सिर से पांव तक देखते हुए बोले, तुम सफ़ेद कमीज और सफ़ेद सलवार पहन लो माँ, पहन के आओ मैं ज़रा देखूं। माँ धीरे से उठी और अपनी कोठरी में कपड़े पहनने चली गई। माँ सफ़ेद कमीज और सफ़ेद सलवार पहनकर बाहर निकली। छोटा सा कद, सफ़ेद कपड़ों में लिपटा, छोटा सा सूखा हुआ शरीर, धुंधली आंखें, केवल सिर के आधे झड़े हुए बाल पल्ले की ओट में छिप छिप पाया था।
पहले से कुछ ही कम करूप नज़र आ रही थी। चलो ठीक है, कोई चूड़ियाँ वूड़ियाँ हो तो वो भी पहन लो, कोई हर्ज नहीं है। चूड़ियाँ कहाँ से लाऊं बेटा, तुम तो जानते ही हो, सब जेवर तुम्हारी पढ़ाई में बिक गए। यह वाक्य श्यामनाथ को तीर की तरह लगा। तिनक कर बोले, ये कौन सा राग छेड़ दिया माँ, सीधा कह दो ना, नहीं है जेवर, बस इससे पढ़ाई वढ़ाई का क्या ताल्लुक। जो जेवर बिका तो कुछ बनकर ही आया हूँ ना, निरा लढूरा तो नहीं लौट आया। जितना दिया उससे दुगना ले लेना। मेरी जीभ चल जाए बेटा, तुमसे जेवर लूँगी। मेरा मुँह से यूँ ही निकल गया, जो होते तो लाख बार पहनती। साढ़े पाँच बज चुके थे। अभी मिस्टर श्यामनाथ को खुद भी नहा धोकर तैयार होना था। श्रीमती कब की ओ कब की कमरे अपने कमरे में जा चुकी थी। श्यामनाथ जाते हुए एक बार फिर माँ को हिदायत करते हुए करते गए, माँ रोज की तरह गुमसुम बने बन के नहीं बैठी रहना। अगर साहब इधर आ निकले और कोई बात पूछे तो ठीक तरह से बात का जवाब देना। मैं ना पढ़ी न लिखी बेटा, मैं क्या बात करूँगी। तुम कह देना माँ अनपढ़ है, कुछ जानती समझती नहीं, वो नहीं पूछेंगे। सात बजते बजते माँ का दिल धक धक करने लगा। अगर चीफ सामने आ गया और उनसे कुछ पूछा तो वह क्या जवाब देंगी। अंग्रेज का दूर से ही देखकर वह घबरा उठती है उठती थी। यह तो अमेरिका है, ना मालूम क्या पूछे, मैं क्या कहूँगी। माँ का जी चाहा कि चुपचाप पिछवाड़े विधवा सहेली के घर चली जाए, मगर बेटे के हुक्म को कैसे टाल सकती थी। चुपचाप कुर्सी पर टांगे लटकाए वहीं बैठी रही। एक कामयाब पार्टी वो है जिसमें ड्रिंक कामयाबी से चल जाए। श्यामनाथ की पार्टी सफलता के शिखर चूमने लगी। वार्तालाप उसी रो में बढ़ बह रहा था जिसे रो में ग्लास भरे जा रहे थे। कहीं कोई रुकावट ना थी, कोई अड़चन ना थी। साहब को विस्की पसंद आई आई थी। मेम साहब को पर्दे पसंद आए थे। सोफा कवर का डिज़ाइन पसंद आया था। कमरे की सजावट पसंद आई थी। इससे बढ़कर क्या चाहिए। साहब तो ड्रिंक के दूसरे दौर में चुटकुले और कहानियाँ कहने लगे थे।
दफ्तर में जितना रौब रखते हैं, यहाँ पर उतने ही दोस्त परवर हो रहे थे। और उनकी स्त्री काला गाउन पहने, गले में सफ़ेद मोतियों का हार, सेट, सेंट और पाउडर की महक से ओत प्रोत कमरे में बैठी सभी देशी स्त्रियों की आराधना का केंद्र बनी हुई थी। बात बात पर हंसती, बात बात पर सिर हिलाती और श्यामनाथ की स्त्री से तो ऐसे बातें कर रही थी जैसे उनकी पुरानी सहेली हो। और इसी रो में पीते पिलाते साढ़े दस बज गए। वक्त गुजरने का पता ही न चला। आखिर सब लोग अपने अपने गिलासों में से आखिरी घूंट पीकर खाना खाने के लिए उठे और बैठक की तरफ़ बैठक से बाहर निकले। आगे आगे श्यामनाथ रास्ता दिखाते हुए पीछे चीफ और उसके मेहमान बरामदे से पहुँचते हैं तो श्यामनाथ का सहसा ठिठक ठिठक गए। श्यामनाथ सहसा ठिठक गए। जो दृश्य उन्होंने देखा, उसे उनकी टांगे लड़खड़ाने लगी और क्षण भर में सारा नशा हिरन होने लगा। बरामदे में एन कोठरी के बाहर माँ अपनी कुर्सी पर ज्यों की त्यों बैठी थी, मगर दोनों पाँव कुर्सी के सीट पर रखे हुए और सिर दाएँ से बाएँ और बाएँ से दाएँ झूल रही थी। मुँह में लगातार गहरे खर्राटों की आवाज़ें आ रही थी। सब जब सिर पर कुछ देर से के लिए ठेड़ा होकर एक तरफ़ को थम जाता तो खर्राटे और भी गहरे हो उठते और फिर जब झटके से नींद टूटती तो सिर के तो फिर दाएँ से बाएँ झूलते, झूलने लगता। पल्ला सिर पर से खिसक गया था और माँ के झड़े हुए बाल आधे गंजे सिर की अस्त व्यस्त बिखर रहे थे। देखते ही श्यामनाथ क्रोधित हो उठे। जी चाहा कि माँ को धक्का देकर उठा दे और उन्हें कोठरी में धकेल दे, मगर ऐसा करना संभव ना था। चीफ और बाकी मेहमान पास खड़े थे। माँ को देखते ही देसी अफसरों ने कुछ स्त्रियाँ हंस दी और इतने में चीफ ने कहा, पुअर डियर। माँ हड़बड़ा कर उठ बैठी। सामने खड़े इतने लोगों को देखकर ऐसी घबराई कि कुछ कहते न बना। झट से पल्ला सिर पर रखती हुई खड़ी हो गई और ज़मीन को देखने लगी। उनके पाँव लड़खड़ाने लगे और हाथों की उंगलियाँ थर थर कांपने लगी। माँ, तुम जाके सो जाओ। तुम क्यों इतनी देर से जाग रही हो? और खिसियानी हुई नज़रों से श्यामनाथ चीफ की मुँह की ओर देखने लगा। चीफ के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। वो वहीं खड़े खड़े बोले, नमस्ते।
माँ ने झिझकते हुए अप, अपने से सिमटते हुए दोनों हाथ जोड़े, मगर एक हाथ दुपट्टे के अंदर माला को पकड़े हुए था, दूसरा बाहर। ठीक तरह से नमस्ते भी ना कर पाए। श्यामनाथ इस पर खिन्न हो उठा। इतने में चीफ ने अपना दायां हाथ हाथ मिलाने के लिए माँ के आगे किया। माँ और भी घबरा उठी। माँ, हाथ मिलाओ। पर हाथ कैसे मिलाती? दाएँ हाथ में तो माला थी। घबराहट से माँ ने बायां हाथ ही साहब के दाएँ हाथ में रख दिया। श्यामनाथ दिल ही दिल में जल उठे। देसी अफसरों की स्त्रियाँ खिलखिलाकर हंस पड़ी। यूँ नहीं माँ, तुम तो जानती हो, दायां हाथ मिलाया जाता है। दायां हाथ मिलाओ। मगर तब तक चीफ माँ का बायां हाथ ही बार बार हिलाकर कह रहे थे, हाउ डू यू डू. कहो माँ, मैं ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। माँ कुछ बड़बड़ाई। माँ कहती है, मैं ठीक हूँ। कहो माँ, हाउ डू यू डू. माँ धीरे से सकुचाते हुए बोली, हो डू यू. एक बार फिर कह कहा उठा। वातावरण हल्का होने लगा। साहब ने स्थिति संभाल ली थी। लोग हंसने चहकने लगे थे। श्यामनाथ के मन का शोक भी कुछ कम होने लगा था। साहब अपने हाथ में माँ का हाथ अब भी पकड़े हुए थे और माँ सिकुड़ी जा रही थी। साहब के मुँह से शराब की बू आ रही थी। श्यामनाथ अंग्रेजी में बोले, मेरी माँ गाँव की रहने वाली है, उम्र भर गाँव में रहती है, रह रही है, इसीलिए आपसे लजाती है। साहब इस पर खुश नजर आए। बोले, सच? मुझे गाँव के लोग बहुत पसंद है। तुम तब तो तुम्हारी माँ गाँव के गीत और नाच भी जानती होगी। चीफ खुशी से सिर हिलाते हुए माँ को टकटकी बांधे देखने लगे। माँ, साहब कहते हैं कोई गाना गुनगुन गुनाओ सुनाओ, पुर, कोई पुराना गीत, तुम्हें तो कितनी ही याद होंगे। माँ धीरे से बोली, मैं क्या गाऊंगी बेटा, मैंने कब गाया है। वाह माँ, मेहमान का का कहा कोई भी टालता है। साहब ने इतने रीच से कहा है, नहीं गाओगी तो साहब को बुरा लगेगा। मैं क्या गाऊं बेटा, मुझे क्या आता है। वाह, कोई बढ़िया ठप्पे सुना दो, दो पत्थर अनार दे। देसी अफसरों और उनकी स्त्रियाँ ने इस सुझाव पर तालियाँ पीटी। माँ कभी दीन दृष्टि से बेटे के चेहरे पर देखती, कभी पास खड़ी बहू के चेहरे को। इतने में बेटे ने गंभीर आदेश दिया, भरे लहज लहजे में कहा, माँ।
इसके बाद हाँ या ना का सवाल ही न उठता उठा, उठता था। माँ बैठ गई और शिन दुर्बल लर्जती आवाज़ में एक पुराना विवाह का गीत गाने लगी। हरिया ने माए, हरिया भी शैन, हरिया भागी भरिया है। देसी स्त्रियाँ खिलखिला के हंस उठी। तीन पंक्ति गा, पंक्तियाँ गा के माँ चुप हो गई। बरामदे तालियों से गूंज उठा। साहब तालियाँ पीटना बंद ही न करते। श्यामनाथ का खींच प्रसन्नता और गर्व में बदल उठी। माँ ने पार्टी में एक नया रंग भर दिया था। तालियाँ थमने पर साहब ने बोले, पंजाब की गाँव में तस्करी क्या है? श्यामनाथ खुशी से झूम रहे थे। बोले, ओ तो बहुत कुछ साहब, मैं आपको एक सेट उन चीज़ों का भेंट करूँगा, आप उन्हें देखकर खुश होंगे। मगर साहब ने सिर हिलाकर अंग्रेज़ी में फिर पूछा, नहीं, मैं दुकानी के चीज़, दुकानों की चीज़ नहीं माँगता। पंजाबियों के घर में क्या बनता है? औरतें खुद बनाती हैं। श्यामनाथ कुछ सोचते हुए बोले, लड़कियाँ गुड़िया बनाती हैं और औरतें फुल्की, फुलकारियाँ बनाती हैं। फुलकारी क्या है? श्यामनाथ फुलकारी का मतलब समझने के लिए असफल चेष्टा करने के बाद माँ से बोले, क्यों माँ, कोई पुरानी फुलकारी घर में है? माँ चुपचाप अंदर गई और अपनी पुरानी फुलकारी उठा लाई। साहब बड़ी रुचि से फुलकारी को देखने लगे। पुरानी फुलकारी की जगह जगह से उसके तागे टूटे टूट टूट रहे थे और कपड़ा फटने लगा था। साहब की रुचि को देखकर श्यामनाथ बोले, ये फटी हुई है साहब, मैं आपको नई बनवा दूँगा। माँ माँ बना देगी। क्या, क्यों माँ? साहब को फुलकारी बहुत पसंद है, इस, इन्हें ऐसी एक फुलकारी बना दोगी ना? माँ चुप रही, फिर डरते डरते धीरे से बोली, अब मेरी नज़र कहाँ है बेटा, बूढ़ी आँखें क्या देखेगी। मगर माँ का वाक्य बीच से ही तोड़ते हुए श्यामनाथ साहब ने बोले, वो ज़रूर बना देगी, आप उसे देखकर खुश होंगे। साहब ने सिर हिलाया, धन्यवाद किया और हल्के हल्के झूमते हुए खाने की मेज की ओर बढ़ गए। बाकी मेहमान भी उनके पीछे पीछे हो लिए। जब मेहमान बैठ गए और माँ पर पर से सबकी आँखें हट गई तो माँ धीरे से कुर्सी पर से उठी और सबसे नज़रें बचाती हुई अपने कोठरी में चली गई। मगर कोठरी में बैठने की देर ही थी कि आँखों से छल छल आँसू बहने लगे। वह दुपट्टा से बार बार पोछ उन्हें पोंछती पोंछती पर वह बार बार उमड़ आते, जैसे बरसों का बाँध तोड़कर उमड़ आए हो। माँ ने बहुत बहुत तेरा दिल को समझाया, हाथ जोड़े भगवान का नाम लिया, बेटे के चिरायु होने का प्रार्थना की, बार बार आँखें बंद की, मगर आँसू बरसाते बरसाने के पानी की तरह तरह जैसे थमते ही, थमने में ही न आते, बरसात की पानी की तरह जैसे थमने में ही न आते। आधी रात का वक्त होगा। मेहमान खाना खाकर एक एक करके जा चुके थे। माँ दीवार से सटकर बैठी आंखें फाड़े दीवार को देखी जा रही थी। घर का वातावरण में तनाव ढीला पड़ चुका था। मोहल्ले का निस्तब्ध शामनाथ के घर पर भी छा गए, छा चुकी थी। केवल रसोई में प्लेटों की खन खन की आवाज़ आ रही थी। तभी सहसा माँ की कोठरी का दरवाज़ा ज़ोर से खटखटाने लगा। माँ, दरवाज़ा खोलो। माँ का दिल बैठ गया। हड़बड़ा कर उठ बैठी। क्या मुझसे कोई भूल हो गई है? माँ कितनी देर से अपने अपने आप को कोस रही थी कि क्यों उन्हें नींद आ गई, क्यों वो ऊँघने लगी। क्या बेटे ने कभी, क्या बेटे ने अभी तक क्षमा नहीं किया? माँ उठी और कांपते हुए हाथों से दरवाज़ा खोल दिया। दरवाज़ा खुलते ही श्यामनाथ झूमते हुए आगे बढ़े और माँ को आलिंगन में भर लिया। ओ माँ, तुमने तो आज रंग लगा दिया। साहब तुमसे इतने खुश हुए कि क्या कहूँ। ओ अम्मा अम्मा। माँ की छोटी सी काया सिमट कर बेटे के आलिंगन में छिप गई। माँ की आंखों में फिर आंसू आ गए। उन्हें पोंछती हुई धीरे से बोली, बेटा तुम मुझे हरिद्वार भेज दो, मैं कब से कह रही हूँ। श्यामनाथ को झूमना साहस बंद हो गया और उनकी पेशानी फिर पर फिर तनाव के बल पड़ने लगे। उनकी बाहों में माँ के शरीर पर से हट आई। कहा, क्या कहा माँ, ये कौन सा राग तुमने फिर से छेड़ दिया? श्यामनाथ का क्रोध बढ़ने लगा था। बोलते बोलते गए, तुम मुझे बदनाम करना चाहती हो ताकि दुनिया कहे कि बेटा माँ को अपने पास नहीं रख सकता। नहीं बेटा, अब तुम अपने बहू के साथ जैसे मन चाहो रहो। मैं अपना खान पान पहन लिया, अब यहाँ क्या करूँगी? जो थोड़ी सी ज़िंदगी की बाकी है भगवान का नाम लूँगी। तुम मुझे हरिद्वार भेज दो। तुम चली जाओगी तो फुलकारी कौन बनाएगा? साहब ने तुम्हारे सामने ही फुलकारी देने का इकरार किया है। मेरी आंखें अब नहीं है बेटा जो फुलकारी बना सकूं। तुम कहीं और से बनवा लो, बनी बनाई ले लो। माँ, मुझ, तुम मुझे धोखा दे के यूं चली जाओगी? मेरा बनता काम बिगाड़ोगी? जानती नहीं साहब खुश होगा तो मुझे तरक्की मिलेगी। माँ चुप हो गई। फिर बेटे के मुंह की ओर देखती हुई बोली, क्या तेरी तरक्की होगी? क्या साहब तेरी तरक्की के कर देंगे? क्या उसने कुछ कहा है?
कहा नहीं, मगर देखती नहीं कितना खुश गया है। कहता है, जब तेरी माँ फुलकारी बनाना शुरू करेंगी तो मैं देखने आऊँगा कि कैसे बनती है। जो साहब खुश हो गया तो मुझे इससे बड़ी नौकरी भी मिल सकती है, मैं बड़ा अफसर बन सकता हूँ। माँ के चेहरे का रंग बदल गया, बदलने लगा। धीरे धीरे उनका झुर्रियाँ भरा मुंह खिलने लगा, आंखों में हल्की हल्की चमक आने लगी। तो तेरी तरक्की होगी बेटा, तरक्की यूं ही हो जाएगी। साहब को खुश रखूँगा तो कुछ करेगा, वरना उनकी खिदमत करने वाले कम थोड़े ही हैं। तो मैं बना दूंगी बेटा, जैसे बन पड़ेगा बना दूंगी। और माँ दिल ही दिल से फिर बेटे का उज्जवल भविष्य का कामना कामनाएं करने लगी। और मिस्टर शामनाथ अब सो जाओ माँ कहते हुए तनिक लड़खड़ाते हुए अपने कमरे की ओर घूम गए। तो देखा ना आपने माँ का दिल कैसा होता है। माँ अपने जीवन के अंतिम समय तक अपने बच्चों की भलाई चाहती है, लेकिन वही बच्चे माँ बाप को बुरी तरह से दुत्कारते हैं। बच्चे बच्चों, यह आपको देखना है कि जो माँ बाप आज खून पसीने एक करके आपकी रखवाली करते हैं, बड़े होकर आप उन्हें इज्जत देंगे या अपने पैरों तले दबाएंगे। आशा करती हूँ आपको ये कहानी पसंद आई होगी और इसी के साथ आपसे विदा लेते हुए धन्यवाद।